तो फ्रेंड्स अस्सालाम वालेकुम वेलकम टू नास किचन और आज हम बनाने जा रहे हैं मेयोनी सैंड्विच तो अगर आपको पसांद आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर ये मेरे चैनल को और हिट दा बैल आइकन गाइज इसो इंग्रीडियेंस गईस मैंने ब्रेट श्याआपा , अमूल वार्टर लिया घर वेज मेरे टम Mitch लिया मैं लिया मैंने कुकम्पर कर लिया मैंने करेट कॉ और यहां पर मैंने थोड़ा सा बलैक पेपर लिआ यहां sa Νa पर I musa लाई पर्टषि कि कि पहले से मेराइम लिक इसमे और अच्छे लिए कि उसक है सबसे पहले भरेड ले लिया है अब मैं इसमें दाहिए है कर दो थे किंद अ गाज़ डाट रहे हैं थोड़ा सा फिर खीरा डाल रहे हैं फिर टमाटर और इसमें भी हम मैउनीज लगा लेंगे और इसे बंद कर लेंगे फिर हम इसे सेख लेंगे यहां पर मैउनीज लगा लिया है अब हम इसे इसी तरह से और बना लेंगे और हम इसे सेख लेंगे तो आईए अब हम सेखते हैं इसमें बटर लगा लेंगे दोनों साइट में और फिर हम इसे सेख लेंगे अब हम इसे सेक लेंगे मैं इसे पैन गराम हो चुका है और हम अपना ड्रेड राख रहें है इसमें अई से थोड़े देर गोल्डन रां होने के छोड़ेंगे इसे सेखने के लिए छोड़ दिया है अब हम इसे दूसरी साइट करके देख लेते इसका बहुत अच्छा कलार दोनों साइड ऐसा ही हो जाएगा उसके बाद हम इसे निकाल के कट कर लेंगा यह दूसरी साइड से पख गया है और हम इससे दिखा देते हैं हलका सा ब्लैक पेपर चीरा करेंगी है अंदा से नहीं देना है मैं बाहर से दे रही है दोनों साइड में कि आपको जैसे ठीक लगे अगर आप अंदा से डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं अब हम इसे यहां से कट कर लेंगा तो अब देख चाहते हैं हमारा सांड्विच रेगी है अगर आपको पसंद आए है तो प्लीज हीट अब बैल आइकन गाई को यह रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें थाइंक यू फॉर वाचिंग और साहर बात् करिए rok एंग प्लीज भर करेंगी है लेंग्यट तो आपको लॉकास